हेलो डियर स्टूडेंट्स मोस्ट वैलकम टूरोन चैनल इंगलिस वेदार केंगो दोस्तो आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूं आर्टिफीशियल इंटेलिजेंस का नाम तो सुनाई होगा साइबर सिक्योरिटी को इसकी बजए से क्या खत्रे हैं क्या बैनिफिट्स हो सकते हैं AI के और कितने इसके थ्रेट्स हैं कितने खत्रे हैं इन सभी की जानकारी के लिए दा हिंदू से एक एडिटोरियल लेके आया हूं आपको कॉंटेंट तो अच्छा लगेगा ही और जो लो आपका जो हेड्लाइन है उसको जड़ा एक बार ध्यान से देखिए आपको एन इन्फ्यूजड वर्ल्ड नीड्स मैचिंग साइबर सिक्यॉर्टी इन्फ्यूजड वर्ल्ड है ए आई इन्फ्यूजड का मतना होता ऐसी दुनिया जिसमें आर्टिफीशिल इंटेलिजेंस को इन्फ्यूज किया गया है सामिल किया गया है जहां आर्टिफीशिल इंटेलिजेंस सामिल हो चुकी हो ऐसी दुनिया में अगर ऐसी दुनिया में नीट किस चीज की है आवसकता किस चीज की जरूवत किस चीज की है आप सभी सब्दों को नोट करते रहिए एन का मतलब एक artificial सामिल दुनिया यह ऐसी दुनिया जिसमें artificial intelligence सामिल है needs जरूवत है matching cyber security यानि cyber security के अनुरूप हो artificial intelligence कहीं ऐसा ना हो कि जो हमारे देश की या दुनिया के किसी भी देश की cyber security को खत्रा बन जाए इसके बारे में आपको यहां से पढ़ाते हैं last year यानि की पिछले साल an incident of a frantic mother frantic का मतला anxious a n x i o us परेशान बेचेन restless एक frantic प्लीज note करेंगे frantic सब्द को देखो English तो मैं आपको दूंगा ही क्योंकि मेरा prime target यही है कि आपकी English को अच्छा करें लेकिन बिशह भी अच्छा हो तो मज़ा आ जाए सौने पर सवागा तो देखें जाना frantic का मतला होता है परेशान मदर who had received an ominous call जिसने प्राप्त किया जिसे मिली थी had received का मतलब जिसको मिली who मतलब जिसे had received मतलब मिली an ominous call एक बहुत ही खराब phone call उसके पास आई ominous का मतलब होता असुभ भी होता असुभ ominous call उस मदर को मिली जो मदर परेशान थी from kidnappers और यह call किसके माध्यम से आया kidnappers के माध्यम से जिन्होंने kidnap कर लिया था who had kidnapped her जिन्होंने kidnap किया था her daughter को raised an alarm in the US और यह जो incident है इसका क्रिया यहां पर है incident subject यहां पर है और इसकी वह यहां पर है और बीच में जो information आई हैं आपकी incident के बाद of a frantic mother से लेके और पूरा हर daughter तक यह incident की additional information तो जो घटना थी एक frantic mother जिसकी बेटी को kidnappers ने kidnap किया था उसके पास एक ominous call जाती है मदर के पास कि तुम्हारी बेटी मेरे कबजे में हैं यह घटना ने रेजन अलाम चौकरना कर दिया सब को साउधान कर दिया in the US Senate America का जो सीनेट है जहां सदन चलता अमेरिका का वहां पर यह आवाज उठी अबाउट देट्री मेंटल इंपक्ट आवाज किसको लेके थी डेट्री मेंटल इंपर हर सब्द नोट करते हैं डेट्री मेंटल का मतला होता हानिकारत इंपक्ट का मद अशर ऑफ आर्टी फीशिल इंटेलिजेंस तो यूएस तीनेट अमेरिका की सीनेट में जैसे हमारे यहां की परलियमेंट वहां पर वैसे इस सिस्टम है अमेरिकन सीनेट में ये आवाज उठी लोगों को साउधान किया गया कि भाई आर्टिफीशल इंटेलिजेंस की सहायता से इस तरह की कॉल भी डाली जा सकती है इस तरह के फेक इंसिडेंट भी क्रियेट किये जा सकते है यहाँ पर फिर एक प्रेज आप नोट करेंगे इस ख़बर ने पूरे देश को सप्राइश कर दिया टेक संबडी बाई नेस बाई ए स्टॉम तो टुक दा नेसन बाई स्टॉम को क्या पढ़ोगे मिला के पूरे देश को एनि अमेरिका को आश्चर में डाल दिया एज क्योंकि जो कथित अपहरन करता थे और जो बेटी की आवाज थी वर नथिंग ये कुछ भी नहीं था सच्चा ही नहीं थी इसमें बट हैकर्ज यूटिलाइजिंग जेनरेटिव एई बलकि हैकर्ज जो इंटरनेट जगत में हैकर्ज होते हैं उन्होंने जनरेटिव एई एक ऐसी आर्टिफीशल इंटेलिजन्स की साहता से वो वोईस क्रियेट की किड्नैपर्स की कॉल को क्रियेट किया और जो सामने वाले ने सुना तो उसे लगा कि वास्तों में मेरी बेटी का अपहरन हो गया जब कि कोई पुलिस का अधिकारी बनकर आर्टिफीशल इंटेलिजन्स की साहता से कि मैं तो कप्तान बोल लाँ एस पी बोल लाँ किसी सहर से और आपके बेटे का इस गलत काम में फसा है आपको छुड़वाना है तो आके पैसे दे जाएए तमाम तरीके से आर्टिफीशल इंटेलिजन्स का इस्तेमाल करके इक्स्टाउट मनी इक्स्टाउट मन होता है पैसा धन बसूली इक्स्टाउट मनी पैसा बसूलने का खेल चलता है ऐसा ही खेल अमेरिका में भी चला तो जो आर्टिफीशल इंटेलिजेंस है इसे वर्दान के रूप में तो देखा ही जा रहा है क्योंकि वर्दान भी है बहुत सारी चीजों में इसके बहुत तकारात्मक पॉजिटिव प्रियोग भी है लेकिन वहीं पर स्थाइबर सेक्योर्टी को कैसे खत्रा बन सकता है ये भी देखना पड़ेग इसे घटनाओं के बढ़ने के साथ इसे जो इनसान की समझ है और वाट इस रियल हकीकत की एंड वाट इस मेरली जनरेटिव एई एक तरव वास्तविक्ता क्या है और एक तरव आर्टीफीशल इंटेलिजेंस के माद्धियम से जो क्रियेट किया गया है उसके भी समझे स्लोली इरोडिंग तो वो परसेप्शन धीरे धीरे गायव हो रहा है स्लोली रोडिंग यानि हम फरक ही नहीं कर पा रहे हैं कि असली कि व्यक्ति की आवाज है यह आर्टीफीशल इंटेलिजेंस के माद्धियम से इस आवाज को क्रियेट किया गया इतना सिमिलर हो जाता है कि व्यक्ति जो है आश्चर में पड़ जाता है कि यार यह तो मेरे पापा ही बोलने लग रहा है कि आई मीन टू से की आटीफीशल इंटेलिजेंस से इतना रियल लाइक रियल लाइक वाइस क्रियेट किया सकती है यह रियल लाइक जो है लाइब व्यक्ति को बोलते हुए पाया जा सकता है अभी बीच में चुनाओ के दौरान सुना था अमिश्चा की भी आवाज को इसी तरह से AI की मात्यम से दिखाया पहले इसाय देखवा मोदी जी ने पबलिक में बताया था कि आर्टीफीशल इंटेलिजेंस से मेरे भी कुछ वीडियोज फेक वीडियोज डाले जा रहा है तो ये जो है दुनिया की एक अगली बड़ी चिंता है साइवर पुरक्षा के मामले में तोफिस्टेकेटिड यानि होता है उन्नत advanced तोफिस्टेकेटिड का मतलब होता है advanced इंग्लिश भी note कर सकते हैं advanced note कर लेजिया तोफिस्टेकेटिड साइवार थ्रेट्स यह advanced किसिम की उन्नत किसिम की siber समन्धी खत्रे वाईल इट व्युक्त सच है यह सच है दड़ कि अक्से ट्रान्सफॉरम से त्राइट परिवर्टन किया है हाउ वी ऑप्रेड डिस तरीके से मन्टीक को ऑप्रेड कर रहा है उसमें ए आ ने बहुत सकारात्माइग और बहुत ही अच्छे परिवर्तन भी किये, with its integration into sectors, और AI का जो integration हुआ है, यानि AI को जोड़ा गया है, बहुत सारे छित्रों में, जैसे की सिक्षा की छित्र में, पैंकिंग में, हेल्थ केर में, मैनुफैक्चरिंग में, तो भहिया, इसने, transform कर दिया है, किसने, artificial intelligence ने, तब paradigm of cyber risk, paradigm of cyber risk का मतला होता है, cyber जोखिम के पैमाने भी बदल दिये हैं, and safety सुरक्षा को as we know it जैसा की हम, अब जानते हैं, with the global GDP, जहां से देखना, with the, with, यह देखें, sorry, with the generative AI, industry projected to increase global GDP, generative AI के माध्यम से जो दुनिया का उद्योग जगत है, उसको expectation है, उसको मीर है, कि वो increase कर लेगा, global GDP, वैस्विक, gross domestic product को जो है, बढ़ाएगा, by as much as 7 to 10 trillion, और यह साथ से लेके 10 trillion तक हो जाएगा, यानि artificial intelligence की, education, banking, healthcare, agriculture, हर सेक्टर में इसका एक सकारात्मक दखल हो सकता है, एक economy में एक बहुत अच्छा इसका impact आ सकता है, तो एक तरफ जहां आपको artificial intelligence के फायदों को गिनाना है, वहीं इसकी जो खत्रे हैं, जो समस्याएं हैं, उनके बारे में भी आपको चर्चा करनी होती है, अगर आप civil के aspirant होंगे, अगर आप civil aspirant होंगे तो या कहीं भी होंगे आपको इसकी चर्चा करनी पड़ेगी, राइट, the development of generative AI solutions, जो development हुआ, generative AI solutions का, such as that GPT in November 2022, has spurred, इस पर माने बढ़ा दिया, spurred के मादा increased, vicious माने खराब, cycle माने चक्र, इसने एक खराब कुचक्र कहलो, अगर दोनों को मिला के पढ़ना हो, विश्य साइकल को हम कुचक्र कह सकते हैं, कुचक, तो इसने कुचक्र को बढ़ा दिया है, of advantages, जो advantages and disadvantages, तो पायदे और नुकसान का जो एक कुचक्र है, vicious cycle है, उसको थोड़ा और increase किया है, according to a, recently published report, आल ही में एक published report थी, recently published report के अनुसार, recently published report के, there has been, there has been a 1265% increase, वारास तो 65% increase, बहुत बड़ा परसेंट है वह यह, वारास तो 65% की increase है, in phishing, incidents, क्योंकि artificial intelligence के माध्यम से इंसिदेंट हो रहे है, emails along with a 967% increase in credential phishing, credential phishing मने विश्वसनिता को गरबर करने का, या emails या अन्य चीज़ों का, since the quarter, fourth quarter of 2022, यानि 2022 की जो quarter था, यानि last three months, तब से लेके अब तक 967% जो है वो credential है, विश्वसनिता में, करबरी की गई है, 1265% जो है incident phishing है, क्योंकि की incidents हुई है, wrong type के, arising from the exacerbated utilization, यह सब कहां से हो रहा है, arising मतलब निकलना, यह सब जो समस्य हैं उभर के आ रही है, arise from उभर के आना, सामने आना, from the exacerbative, बढ़ा हुआ, exacerbative का मतलब होता है, बढ़ा हुआ, utilization का मतलब उप्योग, manipulation of generative AI, या तो बहुत ज्यादा हम लोग इसका प्रियोग कर रहा है, AI का, या फिर manipulation यानि तोड़ मरोड के, गलत तरीके से, manipulate करना, किसी गलत तरीके से प्रियोग करना, गलत तरीके से भी हम generative AI का प्रियोग कर, तो यह यह है situation, समझ लीजे, और सुन लीजिए, with sophisticated cyber threats, advanced level की cyber threat है, on the rise है, यानि में लगातार ब्रद्धी हो रही है, organizations and individuals, यानि जो तमाम organizations, agencies हैं और जो ब्यक्तिकत लोग है, are susceptible, यह susceptible है, यानि इनको खत्रा होने की संभावना है, susceptible to का मतलब, इनको नुक्सान होने की संभावना है, to the novel awareness of cyber attacks, novel avenues of cyber attacks, यह नए-नए मौके आ रहा हैं, cyber attacks के, pushing firms to adapt to ever evolving technology, और यह जितनी भी firms हैं, जितनी companies हैं, उनको push कर रहा है, कि वो सामझस से बैठा हैं, adapt का मतलब, adjust करें, adjust करें, ever evolving technology, हमेशा से विक्सित हो रही, तकनीकी के साथ, जितनी भी सरकारी, और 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 जिसन से हैं, फर्म्स हैं, वो भी कहीं न कहीं तालमेल बैठाएं, as per a study conducted by deep instinct, deep instinct ने एक study किया, जिसमें लगभग, यानि around, लगभग, 75% professional witnessed, 75% website, अलग-लग website से जोड़े लोग हैं, उन्होंने witness किया, यानि उन्होंने देखा, an up search, up search का मतलब पढ़ोगे, increase, an up search को देखा, an increase in cyber attacks in the past year alone, पिछले साल में अकेले जो है, लगभग 75% professionals ने अफसर्ज यानि increase देखा, cyber attack का, while 85% जबकी 85% जो surveyed respondent हैं, जिनका सर्वेक्षन किया गया, ऐसे लोग have attributed the increased risk to generative AI, उन्होंने भी, जो भी increased risk हैं, बढ़े हुए जो खत्रे, जोखिम हैं, उनको उन्होंने जोड़ा attribute किया, यनि जोड़ा किस से जोड़ा, to the generative AI, artificial intelligence से जोड़ा है, एक दो term आप चाहें, तो Google मार देना, जैसे generative AI का और detail देखना है, तो आप Google कर लेना, या phishing का आप कर सकते हैं, थोड़ा बहुत अपने से भी homework, किया जा सकता, अगर आप smart student हैं, तो, we are language teachers, so we can explain all these things in a general manner, technology की, अगर perspective से देखें, तो you will have to go an extra mile in order to find out, actually what is artificial intelligence and how does it function, आगे देखते हैं, it becomes imperative now, अब यह जरूरी भी है, आज यह आवश्टक है, more than ever, पहले की तुल्ला में, to develop solutions, कि हम solutions develop करें, through collaborative avenues, सहयोग आत्मक जो तरीके हैं, to safeguard, सुरक्षित करने के, बचाने के, confidential information को, जो विश्वस्नी है, सूचना है, उनको बचाने के लिए, identities को, and even human rights, और मानो अधिकारों को बचाने के लिए, collaborative प्रयास्टों की जरूवत है, सामोहिक, अब क्या-क्या खत्रे आ सकते हैं, confidential information को, damage किया जा सकता है, identity को बदला जा सकता है, पता लगे कि आप, सोचो यार मुझसे प्रधानमंत्री मोधी बात ही नहीं कर सकते हैं, और प्रधानमंत्री मोधी बात कर रहा हैं, आपको phone call कर दिये, hello, मैं प्रधानमंत्री नरेदर मोधी बात कर रहा हूं, अब पता लगे कि वह हैं नहीं, artificial intelligence है, तो यह सब बड़ी चीजें हैं, जो आने वाले समय के खत्रे हैं, जनरेटिव ए आई कंटिनूज टू मैच्योर, क्योंकि यह लगातार मैच्योर हो रही है, निवर है, और नई, more complex threats, और ज्यादा जटिल जो खत्रे हैं, complex threats हैं, have horizon वह भी सामने आये हैं, through cognitive behavioral manipulation, कुछ में तो cognitive behavioral manipulation किया जाता है, cognitive brain संबंधी, behavioral तोड़ मरोड करके भी, जैसे की ब्यक्ति का पूरा style बोलने का, उसके हाव हाव, उसका तरीका, सब कुछ जो है वो, cognitive behavioral यही सब आता है, practical हाव हाव, और तरीकी सब को copy किया जा सकता है, critically, अब आपको थोड़ा सा next पर जाना पड़ेगा, अब देख लेता हूँ, just wait for a minute, critically, dangerous incident have surface, खतरनाक घटनाएं सामने आई है, surface मने सामने आना, with voice activation toys, voice activation toys कर दिये, किसी के आवाज, किसी खलोने में डाल दी, gadgets बना दिये, that encourage dangerous behaviors in children, जो बच्चों में dangerous behavior को increase करते हैं, अब artificial intelligence के कई नुक्सान आप देख चुके थे, पायदे भी देख चुके हैं, एक बड़ा नुक्सान जो आने वाला है, खिलोनों में जो gadgets हैं टेक्नी technology से बने, उनमें अगर artificial intelligence से कोई voice को activate किया जाता है, जैसे रावड की आवाज बना दिये हैं, खतरनाक लोगों की आवाज डाल दिये हैं, आतंगवादियों की आवाज डाल दिये हैं, तो इससे एक तरह का बच्चों में भी बहुती negative impact जा सकता है, और बच्चे किसी भी देश का भविस से अगर वहां गरबड़ी आने है, threat to, खतरा है, एक बैक्ती की निजता, privacy and security पर भी इसका खतरा है, तो ये थे साइबर security को लेके main main point जो मैंने आपके साथ आजा गिए, अगर वीडियो पसंद आता तो प्लीज एक बार share जरू कर दीजेगा लोगों को ताकि उनका भी भला हो सके, like करिए ना करिए, लेकि share करते रही है, ताकि लोग जो जरूत मन्द हैं, उन तक सही धंग से ये चीजें पहुंचें और उनको कुछ word meaning पहुंचेगी, कुछ ग्यान पहुंचेगा उनके पास, इसी उम्मीद के साथ, अपने session को मैं wind up करता हूँ, thank you so much, have a very nice time, जै हिंद, जै भारत, जै ग्रामिर हुआ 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 हुआ